नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के जिला फिरोजाबाद के शिकोहाबाद थाना क्षेत्र अंतर्गत रेलवे स्टेशन पर एक 60 वर्षीय अज्ञात वृद्ध संदिग्ध परिस्थितियों में मौत पाया गया।
फिरोजाबाद के शिकोहाबाद थाना क्षेत्र अंतर्गत रेलवे स्टेशन पर एक 60 वर्षीय अज्ञात वृद्ध संदिग्ध परिस्थितियों में अचेत हो गया। कुछ ही देर में वहां मौजूद यात्रियों की भीड़ जमा हो गई। उन्होंने इसकी सूचना जीआरपी पुलिस को दी। सूचना मिलते ही जीआरपी पुलिस मौके पर पहुंची और वृद्ध को 108 एम्बुलेंस से जिला संयुक्त चिकित्सालय शिकोहाबाद लेकर आई, जहां इमरजेंसी में तैनात चिकित्सकों ने वृद्ध को मृत घोषित कर दिया। मृतक वृद्ध की जेब में एक ब्लड प्रेशर की दवा मिली है। डॉक्टर के मुताबिक संभवत वृद्ध को हार्ट अटैक पड़ा, इसी दौरान उसकी मृत्यु हो गई। फिलहाल शव को कब्जे में लेकर जीआरपी ने पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भिजवा दिया है।
अभी कुछ समय पहले जीआरपी शिकोहाबाद एक करीब 50 से 60 के बीच में एक पुरुष को लेकर के आई थी, जिसके अज्ञात अवस्था में है, उसके साथ में किसी तरह का कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है जिससे पता चल सके कि उसका नाम और पता क्या है। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद हमने उसको चेक किया। चेक करने के बाद पता चला कि वो पहले से ही डेथ हो गया। उसकी जेब में जब पुलिस के पुलिस ने देखा है तो उसमें केवल एम्लोडिपिन एक टैबलेट होती है जो ब्लड प्रेशर के लिए होती है, वो पाई गई है। और इसके अलावा बाकी अग्रिम कार्रवाई के लिए पुलिस को बता दिया गया है।
BCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।
मथुरा थाना गोवर्धन क्षेत्र के आन्योर परिक्रमा मार्ग में मंगलवार की समय उस समय सनसनी फैल गई जब गिरवर निकुंज गेस्ट हाउस के सामने वन आरक्षित क्षेत्र में साधु प्रतीत 25 वर्षीय करीब अज्ञात व्यक्ति का शव मिला।
वही शव की सूचना परिक्रमा कर रहे श्रद्धालुओं द्वारा पुलिस को दी गई। वही परिक्रमा मार्ग में अज्ञात शव की सूचना पाकर मौके पर पहुंची थाना गोवर्धन पुलिस। वही थाना प्रभारी प्रदीप कुमार भी घटनास्थल पर पहुंचे और स्थानीय साधु संतों और लोगों से शव के बारे में जानकारी जुटाने में लग गए। वही पुलिस ने मृतक अज्ञात साधु के शव का पंचनामा भर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं कुछ लोगों ने बताया कि यह हादसा दो तीन दिन पहले ही परिक्रमा मार्ग में दर्द से चिल्ला रहा था, शायद दर्द की वजह से ही इसकी मौत हुई है। वहीं अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही खुलासा हो पाएगा कि मृतक साधु की मौत किस कारण हुई है। BCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।
महोबा के राजकीय वीरभूमि स्नातकोत्तर महाविद्यालय में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कार्यक्रम में जल शक्ति मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह शिरकत करते ही समूचा कार्यक्रम स्थल छात्राओं की ताली अभिवादन से गूंज उठा। इस मौके पर मंत्री ने मेधावी छात्राओं और आशा बहुओं को मन से चेक द्वारा पाँच हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि देकर सम्मानित किया।
उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड में सीएम योगी के 10 मार्च को होने वाली दो दिवसीय दौरे को लेकर कैबिनेट मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह तमाम जन कल्याणकारी योजनाओं का जायजा लेने महोबा पहुँचे हैं। जल शक्ति मंत्री ने कहा कि नारी के सम्मान से ही देश का सम्मान जुड़ा है। भारतीय संस्कृति का डंका समूचे विश्व में प्रधानमंत्री मोदी और सीएम योगी की महत्वाकांक्षी योजनाओं से बज रहा है। यही कारण है कि बेटियों के जन्म से लेकर शिक्षा और शादी का जिम्मा केंद्र और राज्य सरकार मिलकर उठा रही है। पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री आवास योजना गैस कनेक्शन महिलाओं के नाम दिए हैं। आज भारतीय महिलाएँ हर पटल पर आगे बढ़कर देश का नाम रोशन कर रही है। इसी मिशन पर एक कदम आगे बढ़ाते हुए सीएम योगी ने मिशन शक्ति की शुरुआत की है, जिससे कि हमारे देश और प्रदेश की नारी सुरक्षित और सम्मानजनक स्थिति में सर उठाकर समाज में निरंतर आगे बढ़ती रहे।
हम लोग कार्यक्रम में आए थे, यहाँ जल संसाधन मंत्री आए थे और बहुत सारे नए अतिथि भी आए थे जिन्होंने हम लोगों को सम्मानित किया। महिला सुरक्षा सम्मान में बहुत सारी बातें भी बोली जो ज़रूरी है देश के लिए, बढ़ते हुए माहौल के लिए महिलाओं की सुरक्षा भी होनी चाहिए।
राजेंद्र जी हमारे जल पुरुष हैं, हम लोग सब लोग उनका सम्मान करते हैं और राजेंद्र जी को भी पता है अभी अटल भूजल योजना जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने लागू किया है वो सभी सभी जितने इस तरीके के महापुरुष हैं उनसे सबसे विचार विमर्श करके लागू किया है। और बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने जल संचयन, जल संवर्धन और जल लोगों के घर तक पहुंचाना।
BCN news के लिए महोबा से नितिन नामदेव की रिपोर्ट।
यूजीसी एनएसपी पोर्टल के माध्यम से SC, ST, single girl child, minorities, university, first rank holder, north east के छात्रों को कई योजनाओं के तहत छात्रवृत्ति प्रदान करता है। लेकिन corona महामारी के कारण एडमिशन प्रोसेस लेट हो रहा है और दिल्ली विश्वविद्यालय के 2020-21 सत्र के लिए इन सभी छात्र स्कीम के लिए आवेदन नहीं कर पाए।
एप्लीकेशन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 20 जनवरी 2021 थी, जबकि उस समय दिल्ली विश्वविद्यालय में हमारी एडमिशन प्रोसेस चल रही थी और कैंपस न खुलने के कारण छात्र इन स्कीम के बारे में जागरूक कम थे। अब आवेदन की तारीख समाप्त हो गई है, इसलिए अब हमारी मांग है कि दोबारा डीयू के सभी छात्रों को फॉर्म भरने का मौका दिया जाए, क्योंकि इन सभी स्कीम में नियम और शर्तें हैं कि अगर हम फर्स्ट ईयर में आवेदन कर नहीं पाएंगे तो अगले साल आवेदन नहीं कर सकते। इनमें से मुख्य scheme S C S T professional scholarship scheme, इसमें एस सी एस टी छात्रों की हर महीने 4,500 से 7,500 की छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है, जो कि प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए एस सी एस टी छात्रों को प्रोत्साहित करने में मदद करती है। और हम फैकल्टी ऑफ लॉ दिल्ली विश्वविद्यालय के एस सी एस टी छात्र इसके लिए योग्य है। इसी प्रकार अन्य स्कीम के तहत छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है, जो कि आर्थिक रूप से कमजोर और दिल्ली में रहकर अपनी पढ़ाई करने में असक्षम लोगों का वित्तीय आधार होता है। इसलिए सभी छात्रों ने मिलकर सरकार और शिक्षा विभाग से मांग की है कि छात्रों हितों को ध्यान में रखते हुए एनएसपी पोर्टल को दोबारा खुलवाया जाए और योग्य छात्रों को यूजीसी की योजनाओं में फॉर्म भरने का दोबारा मौका दिया जाए। दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्र दिनेश चंद मीना और कुछ छात्र यूजीसी ऑफिस तक अपनी बात पहुंचा चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई भी नतीजा नहीं निकला।
जिससे हम लोग दुखी और परेशानी झेल रहे हैं। इस दौरान दिनेश चंद, मीना, खुशबू, नरेंद्र मीना, राजेश गौतम, रविंद्र सिंह, राहुल कुमार मौजूद रहे। BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।